हाय स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट का मैथ का चैप्टर है, ट्वेल्थ चैप्टर। चैप्टर का नाम है एक्सपोनेंट्स एंड पावर्स, ठीक है, घात और संख्याएँ। तो इसका ट्वेल्व पॉइंट वन का क्वेश्चन ले रहे हैं अपन फर्स्ट। पहला क्वेश्चन है, अपन को इवेल्यूट करना है। चैप्टर आपका twelve point one, question number one है, इसमें इवेल्यूट करना है आपको। क्या करना है, <clears throat> थ्री की पावर टू, इसका फर्स्ट का वन है, इसमें थ्री की पावर माइनस टू, इसको सॉल्व करना है, इवेल्यूट करना है, तो क्या आएगा इसका सिंपल रहेगा आपका। <coughs> देखें ये जो क्वेश्चन है ये बेस्ड है हमारे इस फॉर्मूले के ऊपर, हमने पढ़ रखा है कि ए की पावर अगर माइनस टू रहेगी तो इसको इवोल्यूट करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो कैसे होगा, उसका सॉल्व ऐसे होगा, इक्वल वन अपॉन इसको रेसिप्रोकल कर देंगे तो ए की पावर प्लस का टू हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप से ही रहेगा। तो इस फॉर्मूले में को यहाँ पे पुट करते हैं हम, थ्री की पावर माइनस टू है, इसको क्या करेंगे, प्लस का टू करना है, और इसके लिए क्या करेंगे, वन अपॉन में लेके आएंगे इसको, वन अपॉन थ्री की पावर प्लस का टू, और हमको पता है कि थ्री का स्क्वायर क्या होता है, नाइन होता है, तो इसको आगे बढ़ा देंगे, वन अपॉन थ्री की पावर टू, इट मीन्स नाइन, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा, फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट, और फॉर्मूला आपका ये है, ये बेसिक है, आप इसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड है आपका फर्स्ट क्वेश्चन का सेकंड जो है आपका माइनस फोर की पावर माइनस फोर है और उसकी पावर दे रखी है माइनस का टू। अब इसे कैसे सॉल्व करेंगे, देखो इसमें सिचुएशन वही रहेगी, आपको किसी चीज़ से घबराना नहीं है, फॉर्मूला वही यूज़ करना है, क्योंकि माइनस में है तो रेसिप्रोकल करके आपको प्लस में लेके आना है। कैसे आएगा, one upon minus four as it is रहेगा, ठीक है, और इसकी जो माइनस की टू पावर है, अब रेसिप्रोकल है नीचे आ चुका है तो वो जो माइनस की पावर है वो किसमें हो जाएगी, प्लस में हो जाएगी, तो प्लस का टू। अब आगे हमको करना रहेगा one upon minus four multiple minus four कर दो आप तो, या फिर डायरेक्टली आप कह सकते हो, क्योंकि आपको बता रखा है मैंने किसी भी माइनस का जो नंबर है उसको अगर इवन टाइम अगर उसका मल्टीप्लाई होगा, जस्ट सपोज टू उसकी पावर है, मतलब इवन टाइम होगा, इवन का मतलब पेयर में, जैसे minus one multiply minus one, तो माइनस माइनस प्लस और वन वन जा वन, तो उसका आंसर ऑलवेज किसमें आएगा, पॉजिटिव में। तो हम डायरेक्टली भी लिख सकते हैं यहाँ पे चाहे तो। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया, वैसे हमको पता था कि minus four multiply minus four करेंगे तो माइनस वन प्लस और फोर फोर जा सिक्सटीन, और नहीं तो आप एक्सपेंड करके ऐसे लिख सकते हैं, माइनस मल्टीप्लाई माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका प्लस, और फोर की टेबल फोर बोलेंगे तो फोर फोर जा सिक्सटीन, तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। कोई डाउट?
आसान से देखना है, पहले आपकी नेगेटिव पावर है तो उसको रेसिप्रोकल करो, उसको नीचे लेके आओ तो नीचे आके क्या हो जाएगी, पावर प्लस में हो जाएगी। उसके बाद में हमको पता है कि क्या करना है, इसका स्क्वायर है तो दो बार मल्टीप्लाई करना, सिंपल सी बात है। तो माइनस फोर को कितनी बार, दो बार, तो minus four multiply minus four, minus minus तो प्लस हो गया, और फोर फोर जा सिक्सटीन, खत्म। ओके, थर्ड क्वेश्चन है इसी का, फर्स्ट का थर्ड है आपका वन अपॉइंट टू की power minus five, one upon two और इसकी पावर कितनी है माइनस फाइव। तो इसका क्या करेंगे, इसका एक फॉर्मूला हमने पढ़ा था ए अपॉन बी की पावर एम। तो हमने क्या किया था फॉर्मूले को आगे एक्सपेंड करने के लिए, ए की पावर एम अपॉन बी की पावर एम, मतलब उसकी जो पावर्स आ रही है, कॉमन पावर है, उनको अपन ने अलग अलग कर दिया था। यहाँ पर भी करेंगे। <coughs> लेकिन एक चीज और है, उसको तो यूज कर ही सकते हैं, लेकिन आपको जब ऐसे ब्रैकेट के अंदर जब कोई फ्रैक्शन हो और उसकी पावर माइनस में हो तो क्या कर सकते हैं, उसका रेसिप्रोकल करके उसकी पावर को प्लस में कर सकते हैं। जैसे कि ए अपॉन बी की पावर अगर सोचो माइनस का वन है तो क्या करोगे, जो डिनोमिनेटर है उसको तो ऊपर ले आओ और न्यूमरेटर को नीचे ले आओ, तो उससे क्या होता है, इसकी पावर प्लस में हो जाती है, ठीक है, या पावर रिवर्स हो जाती है। जैसे बी अपॉन ए, तो इसकी पावर माइनस वन की पावर क्या हो जाएगी, जहां माइनस वन था वहां क्या हो जाएगा, प्लस का वन। तो इसको इससे जल्दी कर पाएंगे और इजी रहेगा। तो कैसे करेंगे, हम क्या करें, टू को तो ऊपर ले आएंगे, वन नीचे, और पावर क्या हो जाएगी प्लस की फाइव, ठीक है। क्या किया था, वही सेम कंडीशन, नीचे वाले नंबर को तो ऊपर ले आए, ऊपर वाले को नीचे ले गए, तो आपके नंबर्स किसमें आ जाएंगे, इसकी पावर प्लस में आ जाएगी। ओके, अब इसको एक्सपेंड कैसे करोगे, अब इसमें ये वाला फॉर्मूला पुट करेंगे अपन, अलग अलग करने वाला। तो क्या होगा, टू की पावर फाइव हो गई और अपन वन की पावर फाइव हो गई। अब इसको देखो, टू की पावर फाइव आप मल्टीप्लाई करोगे, two multiple two multiple two multiple two और मल्टीपल टू, थ्री और टू फाइव हो गए टोटल। तो देखो टू का मल्टीप्लाई टू से करेंगे टू टू जो फोर, और टू का मल्टीप्लाई थ्री टाइम करना मतलब टू का क्यूब कितना होता है, एट होता है, तो यहाँ एट हो गया, और एट फोर से कितना होता है, thirty two. It means two की पावर फाइव की जगह हम क्या यूज कर सकते हैं, थर्टी टू। क्लियर, टू की पावर फाइव हमने एक दो तीन चार पाँच, पांच बार गुणा किया है, तो हम क्या कर सकते हैं, बत्तीस, थर्टी टू लिख सकते हैं। और अपन वन देखो, वन एक ऐसा नंबर है, इसको कितनी बार मल्टीप्लाई करो उसमें कोई डिफरेंस नहीं आता है, वन का वन ही रहेगा। तो वन की पावर फाइव टाइम है तो इसको कितनी बार मल्टीप्लाई कर लो, सबका आंसर वन ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप वन ही लिखो, जिसका कोई यूज नहीं है, तो आंसर जस्ट आपका थर्टी टू रह जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, इनमें कोई डाउट हो तो बताओ। ये आपके फॉर्मूले हैं जिनको नोट कर सकते हो। और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट अपना कंप्लीट होता है। अब आएंगे सेकंड क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। ये बेसिक समझाने के लिए था, और ये दोनों फॉर्मूले यस इंपॉर्टेंट है, इन्हें आप कर सकते हैं, उतार लीजिए या फिर सवाल लेंगे अपन। इसमें फोटो भी ले सकते हैं, इससे फोटो आ जाती है।
ओके तो इसे हटा देते हैं फॉर्मूले को। ओके क्वेश्चन नंबर सेकंड हम लेते हैं। क्वेश्चन सेकंड हमारा दे रखा है। क्वेश्चन सेकंड है आपका simplify and express the result in power notation with positive exponent इनको क्या करना है? पॉजिटिव में देना आपका आंसर जो भी आपकी पावर्स आती है। तो देखो माइनस फोर इसकी पावर कितनी है रखी है आपको? फाइव दे रखी है। और इसको डिवाइड कर रखा है माइनस फोर की पावर एट से। ओके माइनस फोर की पावर फाइव है, इसको डिवाइड कर रखा है। माइनस फोर की ही पावर एट से। ओके अब इसको सॉल्व करने से पहले हम एक फॉर्मूला समझेंगे। देखो, किसी भी नंबर को अगर डिवाइड करना होता है, देखो ए डिवाइड बाई बी है तो हम इसको एज ए फ्रैक्शन में लिखते हैं। कैसे? ए अपॉन बी क्या ये तरीका सही है? ये तरीका यूज़ करते हैं? ओके तो यहाँ पर भी हम इस चीज़ को यूज़ करेंगे। जस्ट इसको देख लिया आपने, अब आगे करते हैं इसको। <coughs> माइनस फोर है, इसकी पावर फाइव अब इसी के डिवाइड में आएगा ये वाला नंबर क्लियर तो क्या आ जाएगा माइनस फोर और इसकी पावर एट ठीक है? यहाँ तक कर दिया। बट इसके आगे हम कुछ करना चाह रहे हैं। कैसे? एक फॉर्मूला था, अपन ने लिखा हुआ है। पहले वाले वीडियो में देख सकते हो। ए की पावर एम मल्टीपल ए की पावर एन तो क्या होता है? ए की पावर एम प्लस का एन होता है। जब आपका बेस सेम हो तो पावर उसकी ऐड हो जाती है, ठीक है? तो यहाँ पर देखो, अगर आपको ये होता है तो ये लिखना होता है, और मान लो आपको ये होगा और ऐसे लिखने की ज़रूरत पड़ गई तो क्या कर सकते हो? देखो एक एग्जांपल, सपोज़ ए की पावर आपके पास में एट है तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ऐसे कर सकते हो कि ए की पावर फाइव और मल्टीपल ए की पावर थ्री। क्या कोई दिक्कत है इसमें? टोटल तो एट ही है ना, बेस आपका सेम है, पावर ऐड हो गई आगे जाके। भाई एट की जगह आप ये भी तो कर सकते हो ना, फाइव प्लस का थ्री होगा, कोई डाउट? क्लियर? तो इसी चीज को हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं। कैसे? हमको पता है कि ऊपर कितनी पावर है माइनस फोर की, फाइव है, हम उसको लिख देते हैं।
बट हम डिनोमिनेटर में क्या करेंगे, माइनस फोर की जो पावर है इसको हम दो टुकड़ों में तोड़ देंगे। यहाँ तो फाइव लिख दिया और माइनस फोर की पावर यहाँ पर थ्री लिख दिया। कर सकते हैं ऐसा? बेस हमारा सेम है, राइट? तो फाइव और थ्री हो गया। और हमको पता है कि सेम सेम नंबर जो होते हैं मल्टीप्लाई में, अगर नॉमिनेटर डिनोमिनेटर तो वो कट सकते हैं। तो हम इसको और इसको कैंसिल कर सकते हैं इजीली। तो हमारे पास क्या बचेगा, वन, ऊपर तो कुछ नहीं है तो वन मल्टीप्लाई में होता है तो वन अपॉन माइनस फोर की पावर थ्री। कोई डाउट है तक? कंप्लीट? ओके, ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, इन्हें आप नोट कर सकते हैं। <coughs> देखेंगे अब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो पॉजिटिव में लिखना है। तो पॉजिटिव में देखो आपको पता है कि माइनस फोर है, अब इसको थ्री टाइम मल्टीप्लाई करना है तो पॉजिटिव में तो आंसर नहीं आएगा, जो भी उसका आएगा वो करते हैं। तो minus minus four multiple minus four multiple minus four, तो देखो माइनस मल्टीपल माइनस करेंगे तो पहले इन दोनों कर लेते हैं, तो माइनस माइनस तो प्लस हो गया और फोर फोर जो सिक्सटीन, बट अभी माइनस फोर आपका बाकी है, उसको मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस मल्टीप्लाई माइनस तो माइनस हो गया और सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, तो आंसर आपका क्या आएगा माइनस का सिक्सटी फोर। तो आप इसको यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं वन अपॉन माइनस का सिक्सटी फोर। चेक कर लीजिए इसका आंसर, इसमें तो आंसर यहीं छोड़ दिया है। चलो यहाँ पर भी आपका आंसर सही है, ठीक है। ये करते हो तो ठीक है, कोई गलत नहीं है, बट आप यहाँ पर छोड़ सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। ओके, नेक्स्ट आपका जो सवाल है वो देख लेते हैं। वन अपॉन टू की पावर क्यूब का होल स्क्वायर, ये फर्स्ट है हमारा, सेकंड का ये सेकंड रहेगा हमारा। वन अपॉन टू की पावर क्यूब है, ठीक है, और इसका होल स्क्वायर है टोटल। इसे कैसे सॉल्व करेंगे तो ध्यान रखेंगे, इसका सॉल्व ये करेंगे, पहले स्क्वायर को अंदर लेके जाएंगे, मतलब अलग अलग कर देंगे, नोमिनेटर डिनोमिनेटर, वही formula again, A upon B की पावर जब एम होती है तो हम क्या करते हैं, अलग अलग करते हैं, ए की पावर एम और अपॉन बी की पावर भी एम कर देते हैं, कोई दिक्कत। तो इसको भी करते हैं, ए का मतलब वन, इसकी पावर टू अपॉन टू की पावर क्यूब, इसकी भी पावर टू, यहां तक कोई दिक्कत, कंप्लीट है। ओके, हम इसको आगे सॉल्व करते हैं। वन की पावर कितनी भी हो वन ही होता है, ये तो क्लियर है, राइट। अब टू की पावर थ्री है और वहां पर उसकी होल पावर कितनी है टू, तो क्या करेंगे इसके लिए हम यहाँ पर टू की पावर थ्री है और ब्रैकेट को हटाएंगे तो पावर मल्टीप्लाई हो जाएगी। कैसे, एक फॉर्मूला है, ए की पावर एम whole power n तो ये आगे जाके क्या हो जाता है? ए की पावर एम मल्टीपल एन ये आप लिख लीजिएगा, ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। इन्हीं फॉर्मूले को यहाँ पर अपन यूज़ कर रहे हैं। <coughs> तो हमने क्या किया है? यहाँ पर जो टू की पावर थ्री है, इसकी होल पावर टू है तो ब्रैकेट हटते ही ये पावर आपकी मल्टीप्लाई हो जाती है। और आंसर क्या आता है आपका? वन अपॉन टू की पावर कितनी? थ्री टू जा सिक्स। तो ये आपका आंसर बनेगा। ठीक है? अच्छे समझे से तो ये इसका आंसर हुआ। नेक्स्ट सवाल देखते हैं अपन। इस फॉर्मूले को आप उतार लीजिए। नेक्स्ट सवाल है इसका माइनस थ्री की पावर फोर है। अच्छा सवाल है। थर्ड नंबर माइनस थ्री की power four multiply five upon three इसकी होल पावर कितनी है? फोर। ये सवाल है। देखो, देखने में बहुत खतरनाक सवाल लिख रहा है, लेकिन इसको थोड़ा सा जब एक्सप्लेन करेंगे तो अच्छा लगेगा। ये फॉर्मूले उतार लिए होंगे आपने? ओके, तीन हम हटा देते हैं ऐसे। ओके, देखो इसको कैसे क्लियर करेंगे? माइनस थ्री की पावर, माइनस थ्री की होल पावर फोर है तो पहले इनको अलग अलग कर लेते हैं। देखें, माइनस थ्री, इसकी होल पावर तो ऑलरेडी फोर है। <coughs> एक बात पूछना चाहूँगा मैं आपसे, अगर यहाँ पर माइनस ए की पावर आपको दे रखा है, कोई भी टू टू मान लो तो हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं ना, माइनस की पावर टू और ए की पावर टू, क्योंकि दोनों है तो मल्टीप्लाई में। तो इससे क्या होगा कि इसका तो हमको क्लियर समझ आ जाएगा, माइनस वन का दो बार मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस हो जाता है और याद तो हो जाता है ए स्क्वायर। इसका आंसर भी तो यही आएगा ना, माइनस ए गुणा माइनस ए आएगा क्या, माइनस माइनस प्लस, आंसर यही होगा ना, कोई डाउट इसमें? ओके, तो यहाँ तो टू था। अगर सपोज़ करो, मैं कहना क्या चाहता हूँ, जैसे हम पहले बता रखे हैं कि कोई भी अगर इवन नंबर आपकी अगर माइनस के नंबर के ऊपर आता है, पावर के रूप में आती है इवन नंबर, तो ऑलवेज वो क्या होता है, पॉजिटिव होता है। टू है यहाँ पर, अगर फोर आएगा तो भी ये क्या आएगा आंसर में, प्लस ही आएगा। सिक्स आएगा तो भी प्लस आएगा। जब बस पेयर बन रहा है तो आपका प्लस ही आएगा। तो मैं यही इसको यूज करने जा रहा हूँ। जैसे पहले तो अलग अलग कर लेते हैं, क्योंकि ये वही फॉर्मूला हो गया यहाँ पर, ए अपॉन बी की पावर एम, तो ए की पावर एम अपॉन बी की पावर एम, इसमें तो हम ये यूज कर रहे हैं, ठीक है। ए अपॉन बी इसकी होल पावर जो भी है, तो यहाँ पर देखो ए की पावर इसको एम लिख दिया, बी की पावर एम लिख दिया, तो हम इसको क्या करेंगे, फाइव की पावर फोर और थ्री की पावर फोर, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर। ओके, अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो माइनस वन है इसको अलग कर दिया, भाई थ्री को अपन माइनस थ्री को ये भी कर सकते हैं ना, माइनस वन मल्टीप्लाई थ्री, इसमें कोई दिक्कत है क्या? मल्टीप्लाई करें वही आएगा। तो इसको आसान करने के लिए हमने लिख लिया माइनस वन की पावर फोर मल्टीपल थ्री की पावर फोर, और हमारे मल्टीप्लाई में क्या चल रहा है? फाइव की पावर फोर अपॉन थ्री की पावर फोर। एक बात देखो, ये और ये कैंसिल है क्या नहीं? यहाँ पे थ्री की पावर फोर बन रहा है, नीचे थ्री की पावर फोर है, तो ये कैंसिल हो गया, बच्चा क्या हमारे पास? फाइव की पावर फोर। देखो वन जो माइनस का है इसको अगर फोर टाइम मल्टीप्लाई करो तो प्लस प्लस ही आएगा, तो प्लस का वन तो यहाँ हो गया हमारे पास, और ब्रैकेट में फाइव की पावर फोर। अब या तो इसको सॉल्व कर लो आप, या फिर एच टी लिख दो फाइव की पावर फोर। देखते हैं आपका आंसर क्या बोल रहा है। ओके सही है क्या? तो यस it's five की पावर फोर, ठीक है, प्लस का वन है तो उसका मीन यही रहेगा, फाइव की पावर फाइव, जो प्लस का फाइव है उसकी पावर क्या हो जाएगी? फोर, ये आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। ओके तो इन फॉर्मूलेज को हटा देते हैं, इनको आप अच्छे से उतार लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। और इसमें अभी क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्थ है और फिफ्थ, दोनों अच्छे क्वेश्चन है। क्या हमारे स्पेस में अच्छे से दिखेगा इसमें? हम्म, हो तो जाएगा, चलो ट्राई करते हैं, यहाँ से कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्थ है इसके अंदर, ये क्वेश्चन नंबर सेकंड का ही फोर्थ है। क्या रहेगा क्वेश्चन? थ्री की पावर माइनस सेवन और डिवाइड कर रखा है इसको, किससे कर रखा है? थ्री की पावर माइनस टेन, और इसका ब्रैकेट कवर है और उसके बाहर है आपका मल्टीप्लाई में थ्री की पावर माइनस फाइव, थ्री की पावर माइनस का फाइव। ये क्वेश्चन है आपका, <coughs> बहुत इजी क्वेश्चन है, देखेंगे। हमको यहाँ पर एक चीज कॉमनली पता लग रही है कि इसका जो बेस क्या है, थ्री है। <coughs> सब यहाँ देखेंगे, ये जो पूरे नंबर इनका बेस क्या है, थ्री है, जो कि कॉमन बेस है, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें इसके ऊपर काम करते हैं। हमने वही यूज करेंगे यहाँ पे ए डिवाइड बाय अगर बी होता है तो क्या लिखेंगे इसको, ए अपॉन बी, ये यूज करते हैं अपन, इसी को अप्लाई करते हैं यहाँ पे। थ्री की power minus seven upon three की पावर माइनस का टेन, और ये ब्रैकेट के बाहर हमारा क्या चल रहा है, थ्री की पावर माइनस का फाइव। कोई दिक्कत? ओके, ये नंबर जो होगा ये बाहर मल्टीप्लाई होगा, पहले इसको सॉल्व कर ले, या फिर और आसान तरीके से करना चाहते हो तो मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई ये नंबर ऊपर वाले से तो रहेगा, नीचे वाले से तो रहेगा नहीं। ओके चलो तो करते हैं।
ओके, इसको आगे करने से क्या क्या करेंगे, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ब्रैकेट हटा देंगे, थ्री की पावर माइनस सेवन और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री की पावर माइनस का फाइव और अपॉन क्या है, थ्री की पावर माइनस का टेन। ठीक है, या तो कोई डाउट? ओके, तो जो फॉर्मूला हमने यूज किया था यहाँ पर, ए की पावर m multiple ए की power n equal to A की पावर m plus N, इसी को यूज करेंगे तो एक बात बताओ, माइनस का, चलो प्लस का सेवन और प्लस का फाइव कितना होता है, सेवन और फाइव कितना होता है, ट्वेल्व। क्लियर? अगर आपका सेवन और फाइव ट्वेल्व होता है तो मैं पूछना चाहता हूं कि माइनस का सेवन और माइनस का फाइव, क्या ये माइनस ट्वेल्व नहीं हो सकता क्या? ये आपका इंटीजर्स का टॉपिक है तो आपको मानना पड़ेगा। देखो हुआ ऐड है बट साइन उसका वही रहेगा, प्लस की संख्या प्लस में जुड़ जाती है और माइनस की संख्या माइनस में जुड़ जाती है। ध्यान रखना, अगर कभी ब्रैकेट लग गया तो ये बात नहीं होगी। ब्रैकेट का मतलब होता है चीजें मल्टीप्लाई हो गई, राइट? तो ब्रैकेट नहीं होना चाहिए कभी भी, और डायरेक्टली ऐसे लिखा हुआ है तो वो नंबर आपके ऐड में होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे माइनस बारह हो गया, इसी चीज को यूज करने वाले हैं यहाँ पर। तो थ्री की पावर क्या हो जाएगा, माइनस सेवन, ठीक है, और इसको थोड़ा अलग तरीके से दिखाते हैं आपको, क्या प्लस ब्रैकेट में माइनस का फाइव, ये अपॉन कितना, थ्री की पावर माइनस का टेन। इसको क्यों लिखा है जानबूझ के, इसको समझेंगे अभी, क्योंकि हमको ये दिखा दिया है, यहाँ पे प्लस का साइन है, ठीक है, दोनों को प्लस किया जा रहा है और चिन्ह क्या है दोनों के, माइनस माइनस, तो दोनों को हमने ऐड कर लिया। कोई कहेगा कि माइनस सेवन इसको प्लस करके दिखाओ माइनस फाइव में, तो क्या करोगे आप, माइनस सेवन और plus minus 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 five, तो आगे सर क्या आ गया माइनस का ट्वेल्व। तो ये यहाँ पर करने वाले अपन, थ्री की पावर माइनस का ट्वेल्व हो जाएगा, क्लियर। और अपॉन हमारे पास क्या है, थ्री की पावर माइनस का टेन। यहाँ तक कोई डाउट? ओके, इस चीज को हम यूज करेंगे, यहीं कर लेते हैं। यहां पर देखें थ्री की पावर माइनस का ट्वेल्व तो है, लेकिन हमने एक चीज पढ़ी है, अगर वन अपॉन ए की पावर माइनस का टू है तो इसको हम प्लस में कैसे कर सकते हैं? वेरी इजी, कैसे करेंगे, ए की पावर प्लस का टू हो जाएगा अगर इसको रेसिप्रोकल करके इसको अगर ऊपर लिया है तो, ठीक है। जब इनवर्स आपकी पावर चली जाती है, इनवर्स आपका जो नंबर को ले जाते हो आप दूसरी तरफ ले जाते हो विपरीत, तो आपकी पावर चेंज हो जाती है। अगर प्लस की है तो नीचे ले जाओगे माइनस की हो जाएगी, नीचे है तो ऊपर लाओगे तो प्लस की हो जाएगी, क्लियर। तो ये चीज हमने यहाँ पर यूज की है। कैसे, जो थ्री की पावर माइनस टेन है इसको ऊपर ले आएंगे तो थ्री की पावर प्लस का टेन होगी कि नहीं होगी? जो थ्री की पावर माइनस का टेन नीचे है, अगर ये ऊपर की तरफ आती है तो प्लस की होगी, और हम क्या यूज कर देंगे इस जगह, थ्री की पावर माइनस का ट्वेल्व प्लस का टेन, और आंसर क्या आएगा आपका, थ्री की पावर माइनस का टू। और आपको इसको सॉल्व करना आता है, किसी की पावर अगर माइनस में है तो सेवन अपॉन ले जाओ, प्लस की हो जाएगी। तो क्या रहेगा हमारा आंसर, वन अपॉन थ्री की पावर टू, और इसका मतलब वन अपॉन नाइन। चेक कीजिए आंसर यही है क्या, ओके, हम थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं हर बार, बाकी आंसर यहीं पर है, ये करते हो तो गलत नहीं होगा आपका, ठीक है। आंसर यह भी है, यहाँ पे करते हो तो ठीक है, बट आंसर अगर मैच करना तो यहाँ तक भी ठीक है आपका ना। ओके, अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, सेकंड का फाइव नंबर, ये कह रहा है हमसे टू की पावर माइनस थ्री है मल्टीप्लाई माइनस सेवन की पावर माइनस थ्री। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। टू की पावर माइनस का थ्री मल्टीप्लाई माइनस सेवन और इसकी पावर क्या है माइनस का थ्री। अब ये अच्छा क्वेश्चन है, बट इसको समझना पड़ेगा कैसे। हमने एक फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, फॉर्मूला क्या है देख लेते हैं। ए की पावर एम मल्टीपल बी की पावर एम, इसका मतलब क्या होता है ए मल्टीपल बी और इसकी होल पावर क्या हो जाएगी एम। क्या ये फॉर्मूला हमने पढ़ रखा है? ओके, तो हम इसी फॉर्मूले को यहां पर यूज करने वाले हैं। कैसे, देखिए टू की पावर और माइनस सेवन की पावर, ये दोनों दोनों को हम क्या कर सकते हैं, टू मल्टीप्लाई माइनस का सेवन कर सकते हैं और इसकी होल पावर माइनस का थ्री कर देंगे, कोई दिक्कत इसमें। अब सेवन को जब टू से मल्टीप्लाई करोगे तो देखो टू क्या है एक्चुअली, टू हमारा प्लस का साइन वाला है, क्योंकि जिसके आगे कुछ नहीं होता उसके आगे हमेशा प्लस साइन होता है, ठीक है। तो क्या करेंगे, अंदर अंदर मल्टीप्लाई करते पहले ब्रैकेट आउट होगा तो क्या होगा, प्लस और माइनस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो माइनस आ जाएगा, और सेवन टू जा फोर्टीन, और ब्रैकेट अब हमारा मिडिल ब्रैकेट की जरूरत नहीं है, अंदर के लिए तो इसको रख दो चाहो तो मिडिल ब्रैकेट में, कोई दिक्कत नहीं है। इसकी पावर माइनस का थ्री, तो अब इसको माइनस के थ्री को कैसे सॉल्व करेंगे, वही रेसिप्रोकल कर देंगे इसका, इसको नीचे ले जाएंगे तो क्या आ जाएगा, वन अपॉन मिडिल ब्रैकेट नीचे गया माइनस फोर्टीन और इसकी पावर क्या हो जाएगी प्लस का थ्री। <coughs> तो अब एक बात देखेंगे कि फोर्टीन का मल्टीप्लाई थ्री टाइम करना है, या तो यहीं छोड़ दो इसका आंसर या फिर इसको थ्री टाइम मल्टीप्लाई कर दो। ओके, तो यही आंसर है, कोई दिक्कत नहीं है। और जब आपका ये अपने एक्स्ट्रा लगाए कोई गलत नहीं होगा अगर मिडिल ब्रैकेट आपने यूज किया है तो, ठीक है, क्योंकि हमारे पास डबल ब्रैकेट हमने यूज किया है तो ऑफकोर्स सी बात है कि इसके बाद में मिडिल ब्रैकेट यूज होता है, तो अंदर खत्म हो गया, ये बाकी था आपका।